Television की सबसे चहेती, सबसे छोटी बालिका वधु। जी हाँ, आपने उन्हें बालिका वधु के किरदार में ज़रूर देखा होगा। उसके बाद ससुराल सिमर का के भी लीड किरदार में से एक थी Avika Gor और Television इंडस्ट्री पर अपनी अदाकारी के ज़रिए कई लोगों के दिलों में घर कर गई हैं ये एक्ट्रेस। इसके साथ ही साथ लोगों को जो है अविका की न सिर्फ प्रोफेशनल लाइफ में बल्कि पर्सनल लाइफ में भी काफ़ी इंटरेस्ट रहता है, क्योंकि one of the prettiest bride कही जाती हैं वो Television इंडस्ट्री की। जिस तरीके के रोल उन्होंने किए हैं, जब वो छोटी थी तब से Television इंडस्ट्री पे नज़र आ रही हैं, Television के पर्दों पे नज़र आ रही हैं और इसके साथ ही साथ लोगों के दिलों में उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बना रखी है। तो हाल फिलहाल में Avika Gor ने अपने फैंस के साथ एक ऐसी न्यूज़ शेयर करी है जिसके बाद ना सिर्फ उनके फैंस खुश नज़र आ रहे हैं बल्कि अविका को भर भर के बेस्ट विशेस भी मिल रही हैं। जी हाँ, Avika Gor ने हाल ही में अपना रिलेशनशिप स्टेटस कंफर्म किया है और उन्होंने ये बात डिस्क्लोज़ की है कि वो फ़िलहाल एक कमिटेड रिलेशनशिप में है। हालांकि उन्होंने ये बात कही है कि उनका फ़िलहाल शादी का कोई इरादा नहीं है, लेकिन ये बात ज़रूर उन्होंने डिस्क्लोज़ कर दी है कि आजकल वो अपनी ज़िंदगी किसके साथ बिता रही हैं और अपना फ्यूचर किसके साथ देख रही हैं। दरअसल रोडीज़ के कंटेस्टेंट मिलिंद चांदवानी के साथ उन्होंने अपने रिलेशनशिप स्टेटस को कंफर्म किया है। उनका ये कहना है कि मिलिंद ही वो इंसान है जिससे अब वो फ़िलहाल के लिए अपना फ्यूचर जिनके साथ देख रही हैं, जिसके साथ वो हमेशा रहना चाहती हैं। और इसके साथ ही साथ उन्होंने मिलिंद को खुद को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए thank you भी कहा है। दरअसल अविका ने हाल फिलहाल में एक इंस्टाग्राम पोस्ट शेयर किया, उसमें एक पिक्चर का कोलाज था जो कि उनके गोवा हॉलिडे की पिक्चर्स बताई जा रही हैं और उसमें अविका और मिलिंद साथ में नज़र आ रहे हैं। एक फोटोग्राफ ऐसी है जिसमें वो लोग समुंदर के किनारे हैं तो दूसरी में वो दोनों एक दूसरे को देखते हुए नजर आ रहे हैं और इस फोटोग्राफ को लगातार कमेंट्स और बेस्ट विशेस मिल रहे हैं। इसके साथ ही साथ इस फोटोग्राफ को उन्होंने कैप्शन किया है एक बहुत लंबे चौड़े नोट के साथ जो कि उन्होंने डेडिकेट किया हुआ है मिलिंद चांदवानी को और अपने रिलेशनशिप को। उन्होंने इसमें ये लिखा है कि आ, लोगों को इंतज़ार बहुत रहता है कि कोई उनकी ज़िंदगी में ऐसा हो जो उनके साथ आ, जिसके साथ वो अपना फ्यूचर देख सकें, और उन्होंने इसको लेकर के मिलिंद को भी thank you कहा है कि मिलिंद वो इंसान बन के आए हैं जिसके साथ वो अब अपना फ्यूचर देख सकती हैं, जिसके साथ वो ये प्लान कर सकती हैं कि वो आगे क्या करेंगी। और इसके साथ ही साथ कहीं ना कहीं उन्होंने मिलिंद को टीज़ भी किया है उस पोस्ट में। तो काफ़ी क्यूट सा प्यारा सा पोस्ट लिखा है उन्होंने पिक्चर को कैप्शन करते हुए, और साथ ही साथ ये बात भी डिस्क्लोज़ की है कि मिलिंद चांदवानी के साथ फ़िलहाल वो एक कमिटेड रिलेशनशिप में हैं। ये न्यूज़ मिलने के बाद अविका के फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। सोशल मीडिया पर best wishes are pouring in और अगर आपने ये फोटोग्राफ्स नहीं देखी हैं तो जल्दी देखिए और उसके बाद प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए कि आपका इस न्यूज़ पर क्या कहना है।